संग आदि सेज हमारा समर संग का सात्वा सुनहरा अमर अमत बहुत अच्छा नियम है संग आदि सेज संग आदि सेज का जो उल्टा सब्द होता है वो होता है एक आदि सेज एक आदि सेज यानि संग आदि सेज दे या इसका उल्टा होता है कोई एक आदि सेज संग आदि सेज को पाली में बहुती ज़्यादा प्रमुक्ता दी गई है और संग आदि सेज का मतब है कि संग आदि सेज यानि संग का घोशना आदि सती माने होता है घोशना कहना तो अगर announcement होती है तो उसको आदिसती बोलते हैं वह आदिसती करता है वह आदिसती इसका मतलब है वह आदेस करता है वह घोशना करता है आदेस का मतलब कमांड नहीं है, और नहीं है, आदेश का मतब है एनॉसमेंट, घोशना, क्योंकि पुराने समय में जो लोग जितने भी सन्निपात बहुर करते थे, सम्मेलन करते थे, और आपस में जब मिलते थे, समस्या पर बात करते थे, समाधान पर बात करते थे, तो समस्या और समाधान होने के बाद, उसकी गोशना होती थी, और वो गोशना एकल नहीं होती थी, किसी एक व्यक्ती के कहने पर या एक व्यक्ती ने कोई गोशना करना ऐसा नहीं होती थी, पहले सामुहिक निर्णे होता था, पूरे संका निर्णे होता था, फिर वो गोशना कोई भी करे पर वो आदेश संग का माना जाता था कि ये पारित हुआ है और ये आदेश अब संग का आदेश है पुराने समय में कोई लिखित चीजे नहीं मिलती क्योंकि सब्द बने नहीं कागस थे नहीं धातू थे नहीं धातू नहीं थे तो पत्थर पे भी लिखनी पाए क्योंकि अक्षर भी नहीं था अक्षर ग्यान बना भी नहीं पर भासा थी तो सारा काम आदिसती चलता था यानि के आदिस पे या आदिसती पे यानि के घोशना के आधार पर जो कह दिया उसके आधार पर और वही नियम बनता था संग का आदिस तो इसको संग आदिसेस बोला करते थे जितने भी संग है जो भी संग थे वो सबी अपने अपने घोशनाय करते थे पसल काटनी है पसल उगानी है जंगल में जाना है उस दिन कोई उस्सव है उस दिन कोई मर गया तो नहीं जाना है यह सब घोशनाय हुआ करती थी और समस्याय भी आती थी दंड भी होते थे और वहां लोगों को पुर्साहर में मिलता था यानि कि घोषना हर तरह की होती थी चाहे वो सामाजिक है चाहे दंडात्मक है चाहे वो वैबार की है चाहे वो आर्थ की है चाहे वो खेती की है चाहे फसल की है या दुख की है या सुख की है या इनाम की है सारी घोषनाएं सब को संगादी सेश ही बुला जाता था ये संगादी सेश की जो बातें हमें हैं वो बुद्ध की जो सबसे बड़ी बात है उसमें भी हमें मिलती है क्योंकि बुद्ध जब बुद्ध नहीं थे और उनका नाम सिद्धत गोतम था तो उस समय जब वो अपने संग में दाखिल उसके बाद वो संग में ताकिल हुए उसकी गोष्णा होई कि आज से वो संग के मेंबर हैं वो भी संगादीसेज था और जब उन्होंने संग की बात नहीं मानी ओवर्डूल किया उस समय जो उनको दंड मिला वो भी संगादीसेज था यानि सारी बाते संग के आदेश के उपने भिक्कु संग में भी लिया यानि जो सम्डो का था सम्डो के बहुत सारे नियम थे वैसे ही नियम भिक्कु संग में भिक्कु संग में भी लिये पर वहां उनके नियम बद्ध किये गए और वहां जो जो समसाय आती थी या जो जो सुझाव आते थे यानि जैसे हम यहा नियम बनाते हैं तो उसमें एजंडे लगते हैं और उसमें जो कारे सूची लगती है एजंडाज होते हैं उन एजंडाज में या कारे सूची में सब लोग अपने हिसाब से जो उनको अच्छा लगता है वहां वो नियम लगाते हैं उन पर चर्चाय होती हैं कुछ डाउन हो हैं ठीक वैसे ही बुद्ध के समय बुद्ध ने भी जितने भी नियम बनाए वो नियम एक दिन में नहीं बने वो पैतालिस साल में बने हैं वो नियम लगातार जैसे जैसे समस्य आती रहती थी वैसे वैसे उनकी कारे सुची लगती थी वैसे वैसे संग वैठता था, वे ऐसे वसे उस पर तरक वितरक होते थे और जो सारे लोग मानते थे उसकी वहाँ पर घोषणा यानि संगादी से सो जाता था, अनौंस्मेंट होती थी, घोषणा हो गई, पर वो सब लोग उस संग के आधेस को मानते थे, चांग का आधेस तो तब ही मिलता है उनको और धंड का पूरा प्राद्धान और धंड की पूरी सहीता यानि धंड का पूरा नीख. तो सुझाप के भी बनें, काम के भी बनें, जो जानकारें आदान प्रतान हुँँ उसके भी बनें और सबसे बिलाधिसेस को वो नहीं मानते हैं उनका वालयोशन करते हैं उन पे नहीं चलते हैं तो उनको दंड मिलेगा 극्छ दंड ऐसे थे जो smear की है खाली सीखने के होते थे कुछ ऐसे थे जो उनको पाच चिते बोलते थे जिनमें प्रायशित करना होता था यानि पीछे जाके तप करना होता था लोग उसको कहते थे कि क्या है चलो प्रायशित करो कुछ दंड ऐसे होते थे, कुछ काम ऐसे होते थे, जो नहीं करने पे थोड़े गहरे दंड मिलते थे, और कुछ ऐसे होते थे जिनमें संग से निकाला भी मिलता था, पर मितु दंड नहीं था, मितु दंड वहाँ भिक्कु संग ने कभी दिया, बस संग से निकालने का सबसे वड़ा दंड वहां था और सबसे छोटा दंड था प्राश्चित करने का या सेख्ये करने का जो सेख्ये की बात नहीं मैं तो सिर्फ प्राश्चित कर लो या उसको कह दिया सिखा दिया बस समझा दिया कि तो मैं यह ऐसा करना चाहिए था बहुत सारे सामने नई भिक्को ऐसे जा करते थे पाती माने पत्र होता है आज के समय यानि लिष्ट पाती माने लिष्ट होता है और मुख माने होता है भिक्वों के मुख के यानि के मुक्ती प्राप करने के यानि ज्यान को जो बोधी है उसको प्राप करने के नियम तो पाती मुख बुला करते थे तो पाती आलंद करता था उसका दन्डवी माहा बताया जाता था कि इसका ये दन्द ये प्रक्टिश चलती रही आगे जाकर संघ के और संबसंग के जारी होते रहें प्रक्टम के यहीं ऑगे जाके हमको गाई। मिलते हैं गाउं के अंदर पंचायतें बैठती हैं पंचायतें स्वतंत्र होती हैं क्योंकि गणों के जो जो गण परिशा होती थी जो अलग-अलग संगों की परिशाद होती थी वो स्वतंत्र होती थी क्योंकि राजा का भी व्यवस्ता होती थी जैसे बुद्ध के काल में पसंदी राजा की व्यवस्ता भी थी और जितने गर्ण थे जितने संग थे उनकी भी व्यवस्ता थी पर संगों के जो संगादी सेज थे वो राजा के जो आदेश थे उनसे ज़्यादा सक्तिसाली होते थे, यानि जो संग ने आदेश दे दिया, वो उस व्यक्ति को मानना ही पड़ेगा, उसमें राजा भी कुछ नहीं कर सकता, राजा उसमें इंटर फिर नहीं कर सकता, वही नियम आज भी भारत में है, अगर ने सजा कुछ दे दी तो वो सजा आपको माननी पड़ेगी और सजा नहीं मानोगे तो वो जुर्माना करेंगे आर्थिक जुर्माना और हार्थिक जुर्माना ना करेंगे तो आपका हुपका पानी बंद कर देंगे और कई केसों में तो वो गाउं से निकाल भी देते हैं या सब जिगे चलते हैं, वही संगादी सेज के नियम, टॉक्टर अमबिट करने समविधान में डाले, समविधान के अंदर लोक सवा में, लोक सवा का मतलब होता है, लोकों का संग, वहां सारे सारे लोग बैठते हैं, वहां समस्वाइं आती हैं, अब चुणकि कागज भी आ गय और अब नियम जितने भी हैं, उनकी किताब भी आ गए, जिसको समविधान बोलते हैं, और भी किताब में बन गए उसके साथ में, तो सारे लोग उस पे चलते हैं, अब याद करने की आउसकता नहीं है, समस्वे आई तो किताब में पढ़ लेते हैं, क्योंकि अब संगादी बैठती हैं, या विधान समय बैठती हैं, या विधान परिशित बैठती हैं, या जिली परिशित बैठती हैं, या ग्राम पंचाइद बैठती हैं, या ब्लॉग बैठती हैं, जितने भी लोग जहां जहां भी निन्नगर पालिक आए हैं, जहां भी संग बैठते हैं, लोग बनने के बाद में फिर वो पबलिक के लिए रूल बनके आ जाता है तो संगादी सेस आ गया संग ने आदेश कर दिया वो मानने होता है तो देश के सारे नियम सबको मानने होते हैं संसत के सारे नियम मानने होते हैं विधान सभा के सारे नियम मानने होते हैं लोग सभा के सारे संगह का आदेश हैं वो व्यक्तिकत नहीं है वो किसी व्यक्ति की इक्षा नहीं है उसे पूरा हाउस पास करता है तो वो संगह का आदेश माना जाता है नाम बदल गया है नाम आज कल उसको हम बिल बोलते हैं कि बिल आ रहा है उस समय बिल नहीं बोलते थे उसमय प्रस्ताब बोलते थे पर बिल्कों भी प्रस्ताज बोलते हैं तो सारे के सारी चीजें डिटो वहीं चलती हैं पर समस्य कहां आ रही है हमें परिशानी कहां आ रही है हमको परिशानी ये आ रही है कि हमारे जो आज के समय जो लोग हैं जो हमको इखटा करते हैं और जो हमको इखटा करने क बारबार कहते हैं कि खटे हो जाएं वो एकल है वो संग नहीं है वो अलग-अलग हैं और उनमें व्यक्तियों की या व्यक्ति के दोचार जो समवूर बना लेते हैं, गुरुब बना लेते हैं उनकी चलती है जहां संगों के नियम होते है By the people, for the people, of the people चाहे वो गाओं की पंछायत है चाहे वो निन्दनगर की कोई परिशद है या Municipal Carperson है चाहे वो कोई भी संस्ता है जो लोग नहीं चुनी है तो by the people, for the people, of the people यानि लोगों के लिए लोगों के द्वारा लोगों की तो वो जो संगादिसेस होते हैं संग के आदेस होते हैं वो लोगों के आदेस होते हैं लोगों के लिए होते हैं और लोगों के होते हैं पर हमारे जो संग्ठन हैं जितने भी संग्ठन हैं चाए वो सामाजिक हैं चाए वो राजनितिक हैं बनते हैं for me, by me, of me. यानि मेरे द्वारा, मेरे लिए और मेरा. जितने भी नियम वो बनाते हैं, वो संग नहीं बनाता. वो दो चाल लोग बनाते हैं और मुझ अधिकतर कियोसों में एक व्यक्ति बनाता है और उसका सिधान्त होता है कि ये नियम मेरा है, मेरे लिये है और मेरे द्वारा है यहां संग के संगादी से इसके नियम का वालिशन होता है पर वो प्रिजेंट ऐसा करते हैं लोगों के सामने कि जैसे ये लोगों के लिए कर रहे हैं, लोगों की एक्षा है, लोग ये चायते हैं, और बहुत घुमा फिराके वो बड़े एक्सपर्ट होते हैं, जो बोलते हैं, लोग उसमें फच जाते हैं, लोगों को पता नहीं है, कि हमारे तो खून के अंदर, जिन के अंदर संग का आदेस है व्यक्ति का एकल आदेस नहीं है तो जब एकल आदेस नहीं है तो वो मानते भी नहीं है उसको इसलिए सारे संग्ठन कभी जिन्दी में काम्याब नहीं होते और नहीं उनकी कोई बात मानता है संग के आदेस जो होते हैं वो हमेशा संग के द्वारा संग के वेलफेर के लिए सांग ही कि जितने भी संगी लोग हैं उनके लिए बनते हैं वो व्यक्ति विशेश के फायदे के लिए कभी नहीं बनता तो सारे के सारे जितने भी नियम बनेंगे आपको चाहे वो लोग सवाम बने चाहे विधान सवाम बने चाहे वो पंचायत में बने चाहे वो बना है जो एक दो व्यक्ति के लिए नुपसान दायक है और संग के लिए फायदे बंद है तो उन एक-दो लोगों का नुपसान नहीं देखा जाता है क्योंकि पूरे संग का फायदा देखा जाता है पर संग्ठनों के अंदर मामला कुछ और है संग्ठनों के अंदर क्योंकि वो संग नहीं है और वो संग की परिवासा जानते ही नहीं है तो वो अपने हिसाब से अपने लिए नियम बनाते हैं वो नियम पर को तर्क बितक नहीं होता वो नियम बंदकमने बनाया मर जी आई तो बना दिया जो चाहा है वो बना दिया, जैसा चाहा कर दिया. और वो सारे नियम अपने लोगों के लिए और अपने लिए बनाते हैं, जो उसमें दोचाल लोग होते हैं, वो पłलिक के हसाफ से नहीं बनते. पर bucks इसमें कुछ कर भी नहीं सकती. अगर आप कहो के संग्ठनों ने नियम ऐसे क्यों बनाए या एकल नियम क्यों बनाए या उन्होंने जो सम्विधान अपने बनाए है वो विक्तिवादी सम्विधान क्यों है उसमें वो प्रधान क्यों है उसमें जनल सेकर्टी क्यों है हमने तो चुना नहीं हमने तो बोड़ बने हुए होते हैं लोग उसको बनाते हैं पर जितने भी संग्ठन हैं वो व्यक्ति द्वारा बनते हैं और लोगों को ऐसा दिखाय जाता है कि ये लोगों का वैलफर करेंगे लोगों का काम करेंगे क्योंकि पैसा तो लोगों से आना है जब इस तरह का जो एकल संग्ठन होत जिसका कोई व्यक्ति मालिक होता है जो सांगिक नहीं है संका नहीं है तो उसको हमारे लोग सब चीज देते हैं उसको पैसा भी देते हैं अगर कोई राजनितिक है तो वोट भी देते हैं और उसको सपोर्ट भी देते हैं और उसके लिए सारे काम करते हैं सारे काम ये सोच के क करते हैं कि इससे हमें कुछ मिलेगा क्या मिलेगा इससे हमें परिणा मिलेगा लाब मिलेगा सुछा मिलेगी विकास मिलेगा इससे हमेरे बच्चों को कोई आगे रुजगार मिलेगा यह हमारे दुखों को दूर दूर करेगा इस उमीद में वो अपना पैसा भी देते हैं तन संग्धैस है ही नहीं उनके पास एकलादेस है और वो जब चाहें जब उनकी एक्षा है कि अगर उनके थोड़ा बहुत पपलिक ümüz का भला करना है दो चार जो उनके खास है यारे प्यार हैं तो कर दो और नहीं कर दो तो कोई पबलिक का दवाब नहीं है कोई संग का दवाब नहीं है कोई लोगों का दवाब नहीं है वो व्यक्ति खुद बनाते हैं और खुद उसके मालिक होते हैं क्योंकि वो संग के आदेस है नहीं कभी भी 29 लाग संग्ठनों में एक भी संगल आदेस आज तक ऐसा नहीं है जो सांधिक हो जो संग का आदेस हो 29 के 29 लाग संग्ठन अगर संग का आदेस देंगे तो सबसे पहला आदेस ये देंगे ये जो संग्ठन बना है ये हमारे द्वारा बना है हमारे लिए बना है और हमारा है और जैसे ही वो ये कहेंगे कि ये हमारा है संग्ठन का मालिक तो बेकार हो जाएगा संग्ठन के मालिक की तो चलेगी नहीं क्योंकि जब सब लोगों ने ये कह दिया कि ये संग्ठन हमारा है तो तो संग बन गया और संग बन गया तो व्यक्ति का धेकार खत्ब हो गया इसलिए जो व्यक्ति संग्ठनों को बनाते हैं किसी प्रकार के संग्ठनों को बनाते हैं वो कभी संगा देश नहीं लेते भूलके भी वो अपनी उलादों से भी कहके मर जाते हैं सारे काम करना पर क कभी पब्लिक का डिशन मत लेना कभी पब्लिक से मत पूछना कभी पब्लिक से बात मत करना और पब्लिक से पूछने का नाटक भी करना पड़े तो उनको एक शातिर वकील की तरह हां और नामे जवाब पूछना हां ऐसे करके खड़े होना और कहना अच्छा बताओ तुमको क पहोंत हो जा तो मुझे बता देना, देखो मैं तो संघ की बात माणूँगा, और कभी नहीं कि बताएगा उनको शाधिर वक्यल की तरह कि तुम को कोट्पेंट चाहिए or नहीं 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 करेगा, उनको नारे में पजामे में उनके डानके चोड़ देगा, और वो भी देगा नहीं क्योंकि किसी भी हालत में संग का अगर डिशन आता है तो संग सबसे पहले ये कहेगा तू कौने हमसे पूछने वाला तुझे तो हमने चुना नहीं तेरी तो नियत खराब है तेरा तो काम खराब है तेरा तो हमने देखा है तूने तो हमारा संग्ठन तोड़ दिया तूने तो हमारा संग्ठन ऐसा कर दिया वैसा कर दिया क्या जवाब देगा और कौन जवाब देना चायता है और कौन सुनना चायता है तो संग के आदेस सबसे बढ़िया होते हैं और संग के आदेसों के वज़े से ही हमारे जितने भी काम है वो अच्छे होते ह संग के आदेश आपको सारे fundamental right देते हैं. क्योंकि सबको चाहिए, सबको वो अधिकार चाहिए, इसनिए कोई अपना अधिकार छोड़ना नहीं चाहता. तो संग हमैसा के लिए बहुनात से अपने fundamental right को चुनता है. पर जो संग नहीं है, जो संग्धन है, जो मालिक है उस सबसे पहले आपके fundamental right को खतम करेगा तो कि fundamental right में सांगिक right यानि संग का right आपको मिलकर एक body बनाने का right, vision लेने का right, अपने welfare का right उस सबसे पहले चाहिए तो आप सबसे पहले system को सांगिक करोगे जब भी आप fundamental right का इस्तमाल करोगे, पर कोई संग्ठन का मालिक नहीं चाहिता कि ये लोग system को संग्ठन को सांगिक बना दें, इसलिए 29 के 29 लाग जो संग्ठन है उन में से एक भी संग्ठन ऐसा नहीं है, जो संग की बात करता हो या संगादी सेस की बात करता हो, एक सिंगल व्यक्ति के पास भी संगादी सेस नहीं है क्योंकि अगर संग का आदेश लेगा, तो संग सबसे पहला काम करेगा by the people, for the people, of the people, यानि कि ये जो चीज़े हैं, ये संग के द्वारा हैं, संग के लिए हैं और संग की हैं, यही कारण है कि हम डिमांड तो करते हैं कि हमारा समिधान लाग होना चाहिए, हम डिमांड तो करते हैं कि हमारे fundamental right मिलने चाहिए, हम डिमांड तो करते हैं कि बावासाव अमेट करने जो हमको system दिया है, वो हमें बचाना है, हम चलाते हैं जो डिमांड करते हैं और जो इसका शोर मचाते हैं और जो हमसे चंदा लेते हैं वोट लेते हैं पैसा लेते हैं सपोर्ट लेते हैं सारे काम लेते हैं वो हमारी नहीं सुनते वो संग की नहीं सुनते उनको संगादी से ऐसा लगता का आदेस पारिक करा लेगी, ये पॉसिबल नहीं है, ये बिल्कुर भी पॉसिबल नहीं है, कि जो काम आप ना करो, उसे दूसरे से लिए कहो, तताकत गुद्ध को, इसलिए तताकत गुद्ध बोते थे, क्योंकि पहले वो काम खुद करते थे, उसके बाद में वो काम सिखाते थे, यहां संग्ठन, बाइदमी, फॉर्दमी, आपदमी, मेरा संग्ठन, मेरे दुआरा मेरे लिए पर चलते हैं, और मांग करते हैं, हमारा संविधान हमारे लिए और हमारा के लिए काम करे, ऐसा पॉस लोगों की जो mentality है, वो संगात्मक नहीं है, संग के अनुसार काम करने की नहीं है, उनकी जो mentality है, उनका जो ओमन मस्तिक्स है, वो संगठन की तरह काम करने का है, और संगठनों के अंदर बहुत सारी चीद गवड है, जो यहां सारे के सारे 10 गोल्डन नियम में बताई गई है, ये सारे नियम से पालम करने पड़ेंगे और जब ये सारे नियम पालम करने पड़ेंगे तो उसको संगादी से समझ मा जाएगा कि संग का आदेश कैसा होता है कोई आदमी पाली में कई वार आपको मिल सकता है वो बहस करेगा आप से कि संगादी से तीन सब्दों से मिलके बन किसी भी चीज का जो समू है उसको संग बोलते हैं । आधी माने होता है आरम्व यानि प्रारम यानि शुरुआत और सेस माने होता बचा हुआ तो लोगों का समू हुआ फिर हम ये कहें के आरहम और उसके बाद के बचा हुआ तो ये कोई सेंस नहीं बनता तो कैई वार पाली के अंदर सब्द बदल जाते हैं पर जो पाली की विनेपीटक में जो दिया हुआ है उससे ये एक्जेक्ट मिलता है कि संग आदेश देता था और वो आदेश 277 और 311 हैं जो विनेपीटक के अंदर हैं और वो संग के आदेश हैं आदेश सित माने जो होता है वो घोशना होती है इसलिए समू घोशना करता है यानि समू कहता है कि अब ये बात तै हो गई है और ये बात मानी जाएगी समू वोई घोशना करता है जो समू से पास हो जाती है इसलिए ये जो पुरानी पद्दती है संगादी सेज की ये सबसे अच्छी पद्दती है और हमें इस पद्दती को पूरी तरह से लागू करना चाहिए और काम करना चाहिए पर संगादी सेस तब तक ही संगादी सेस है जब तक आप उसको मानते हैं आप उस पर चलते हैं इसके लिए कोई दंड लेने की या दंड प्राप्त करने की अगर आप जिद्द करेंगे तो पिर संगादी सेस का अवेलना हो जाती है उसका एक तरह से ओवरूल हो जाता है उसक बचना चाहिए और संग के जितने आदेश हैं उनका अधियन करना चाहिए अभी बहुत सारे संग के आदेस बनेंगे और कोसिस करनी चाहिए कि हम उनका violation ना करें अगर कोई परेशानी और कोई दिक्कत है तो violation करने से पहले संग में ये बात रखनी चाहिए, कि ये जो संग का आदेस है, ये comfortable नहीं है, ठीक नहीं है, खराब है, अच्छा है, बहस उन पर हो सकती है, पर अगर संग का आदेस आप नहीं मानते हैं, तो सीधे-सीधे आप संग को challenge करते हैं, क्योंकि सारे के सारे संग ने इन आदेसों को बनाया हुआ है, क क्योंकि कोई व्यक्ति ने क्योंई बात रखी, उसके दिमाग में कोई आया, और उसने वो प्रस्ताब रखा, और वो प्रस्ताब पास हो गया, तो इसमें फूल कर कुपा होने वाली बात नहीं है, यहां व्यक्ति से नहीं चलता है, क्योंकि अगर व्यक्ति को व्यक्ति के बहुत अच्छे आइडिया है और व्यक्ति बहुत बड़िया प्रस्ताब लेके भी आता है पर बिना संग के क्या करेगा बिना संग के तो वो उसके एकल आदेश है और वो उसके एकल बात है संग जब तक नहीं मानेगा जब तक चलेगा नहीं तब तक वो आदेश बेकार है तो एक वार किसी व्यक्ति का अगर idea हो गया और उसमें आया तो वो संग की property हो जाती है, वो संग का आदेस हो जाता है, व्यक्ति का उसमें कुछ नहीं है, क्योंकि एक व्यक्ति के लिए कभी संग आदेस नहीं होता, हमेशा संग का आदेस संग के लिए होता है, एक व्यक्ति क किसी नियम क्या हो सकता नहीं है, वो कुछ भी खाए, कुछ भी पीए, कपड़ा पैने, या नंगा रहे, या बाल रखे, या ना रखे, वो चाहे महिला हो, चाहे जैंड सो, वो कभी सोए, कभी जागे, कोई काम करे या ना ना करे, कहीं पत्थर फैंके, कहीं इट फैंके, अक हो गया और उसमें जो आपस में मिलके वो नियम बनाएंगे वो संग का आदिस हो जाता है तो एक व्यक्ति को संग आदिसेश की जोत नहीं पड़ती इसलिए एकल आदिस जैसी कोई चीज पाली में नहीं पाई जाती पर संग आदिसेश का मतलब है कि संभू के द्वारा बनाएं नियम और वो उन्पे चलना होता है तो संग आदिसेश आपको जगे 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 सब जगे मिलेंगे जो मैंने यहां आपको सिस्टम में बताए वो भी मिलते हैं आपके परिवार के अंदर भी संग आदिसेश होते हैं पूरा परिवार जिस बात पर मंतला करके बातचीत करके डिसाइड करके और उस पर चलता है वो संग का आदिस है और कोई अगर परिवा चित कर ले तो वो प्रायशित करता है फिर भी नहीं मानता है तो कहते हैं कि यह से नहीं मानेगा तो जो घर का बड़ा होता है वो एकाथ हाथ एकाथ डंडा उसके धर देता है कि थोड़ी बहुत सजासे मान जाए फिर भी अगर नहीं मानता है परिवार की संकी बात को तो उस के पैसे बंद कर देते हैं, वो पैसे दे के भी अगर बंद करके नहीं मानता है, तो फिर उसको कमरे में बंद कर देते हैं, कमरे में बंद करके भी अगर नहीं मानता है, फिर भी नहीं मानता है, तो फिर उसको पुलिस के हवाले कर देते हैं, कि इसको ले जाओ, जेल जेल में डालो ये मानता नहीं यही प्रिकरिया पूरी दुनिया में चलती है जितने भी संग उनके आदेस हैं और जो उनमें धंडात्मक कारवाई होती है और सारे समू लगबग सारी दुनिया में संगों के आदेस के निसार चलते हैं हर जगे संग के आदेस होते हैं जहां व्यक्ति स संक्या 120 करून है अगर हम इसको संग के आदेस में नहीं बादेंगे और कोई जो संगी है वो अपने आपको संग के आदेसों में नहीं मानेगा तो वो संग का हिस्सा नहीं है संग का हिस्सा वही व्यक्ति है जो संग के आदेसों को मानता है कोई व्यक्ति अगर संग के आदेस हैं क्या नहीं है चोटे-बोटे कारण होते हैं हमाई लोगों के और वो जो कारण है वो कारण बुद्धने मार बताए है किसी को प्रशिद्धी चाहिए किसी का एगो हट हो गया है कोई वहम का सिकार हो गया है किसी के घर परिवार में किसी के सामने इंसर्ट सी फिलो या वो लगता है कि हमारा तो प्रसिद्ध इतनी नहीं हुई जितनी होनी चाहिए थी तो को इसकी कितनी हो गई इसकी कितनी हो गई इसकी कितनी हो गई या कोई काम धंका नहीं या किसी ने डाट दिया या किसी ने डपट दिया कुछ कहा या कोई ऐसा बात कह दी जो संग के व लगातार आती रहेंगी और जाती रहेंगी इन बातों से निकलना है इन बातों से उबरना है ये बातें लगाता लगार आदी रही और जितने भी संग जो भी काम करते हैं उनमें जितनी समस्या आती है सारी कौमन है कोई समस्या नहीं नहीं आती है सारी समस्या वही आती है जि जो भी कुस्स समध्याओं का हल है वो गुद्ध ने पैतालेस साल में अपने वि residents में दीया हुआ है और वहीं से उठा कर वह सारी की सारी चीजे समध्हरण में आई हैं जो भी व्यक्ति संग्में काम करेगा जो भी व्यक्ति संग्दे पैतार्स काम करके और logical की सो करन हैं इसाइब देश की समस्याह संणी को इसके बुद्ध ने दस नियम बताये जिनको मार का नियम बोलते दस मार के नियम हैं इन दस मार के नियमों में मौत के कारण चुपे हुए हैं और वही दस मार के नियम संगों के अंदर दिक्कत पैदा करते हैं पर बुद्ध ने सबसे पहले इन दस नियमों को मारा इन दस नियमों को काबू किया उसके बाद उन्होंने संग में कोई दिक्कत हैं तो अजीव अजीव से लगते हैं क्या लोगों को लगते हैं यह क्या गया और यह क्या गया और यह क्या गया वो उनकी सोच से परे हैं पर फिर भी जो संगत में यहां लोग हैं वो उन लोगों से बहुत आ गये हैं जो रत्किश का संग समझ में आता है और दूसरों के संग आदिसेश को देख देख के जलते हैं दूसरे के संग के आदिसों से परिशान रहते हैं दूसरों के संग के आदिसों को गालिया बगते हैं दूसरे के संग के आदिसों की तारिफ करते हैं और कहते हैं देखो उनका संग देखो ऐस सब्द का आर्थ भी नहीं पता आज बड़ी मुश्किल से हमें इसका आर्थ पता चला आज बड़ी मुश्किल से हमको यह पता चला कि संगादिसेस हमारी जीवन में कितने उपियोगी हैं आज अगर यह समझ संग अपनी सिडियां किसी भाई को कुछ गरत लगा हो या खराब लगा हो तो संग मुझे माफ करे, संग मुझे माफ करे, संग मुझे माफ करे है, संगंग नमामी, संगंग नमामी, संगंग नमामी, जैभीम, नमो गुद्धाय.